जय हिंद दोस्तों, यदि आप शिक्षक वर्ग 3 की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ध्यान से इस वीडियो को पूरा जरूर देखना चाहिए, आपके लिए काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों, बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट्स कर रहे हैं कि सर हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है, परीक्षा पास आती जा रही है, वैसे वैसे हमारी टेंशन बढ़ती जा रही है। तो दोस्तों इस पॉइंट को पहले मैं क्लियर कर देता हूँ, इसके बाद हम परीक्षा पर आते हैं। देखिए दोस्तों, आपको स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है, यदि आप ले भी रहे हैं तो इसी समय से इसको छोड़ दीजिए, क्योंकि आप स्ट्रेस लेंगे तो आपकी परीक्षा में आप उतना बेहतर परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे जितना आप स्ट्रेस फ्री होकर कर पाएंगे। देखिए एक चीज़ याद रखिए, परीक्षा आपके जीवन की परीक्षा नहीं, सिर्फ एक नौकरी के लिए है। नौकरी हमारे जीवन के एक पार्ट होता है, ठीक है। यदि आपकी नौकरी नहीं भी मिली तो आपका जीवन नहीं रुकने वाला। दोस्तों एक चीज़ बिल्कुल दिमाग में बिठा लीजिए कि परीक्षा में मेहनत करना सिखा देगी और आप अच्छे से ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो परीक्षा में चाहे आप फेल हो भी जाएं, लेकिन जीवन के किसी और फील्ड में आप ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो वहाँ बिल्कुल सक्सेस हो जाएंगे, ठीक है। तो अभी आपका काम क्या है, ईमानदारी से मेहनत करना और आपके सामने जो परीक्षा उसको देना, ठीक है। अब उम्मीद करता हूँ इसके बाद आप बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेंगे, पहली चीज़। अब हम आगे बढ़ते हैं परीक्षा पर। तो परीक्षा की तैयारी हम कैसे करें, मैं जो नए विद्यार्थी उनके लिए भी कुछ गाइडेंस दूंगा और जो पुराने विद्यार्थी उनके लिए भी दूंगा, ठीक है। तो ध्यान से सुनना और समझना। जो पुराने विद्यार्थी सबसे पहले उनके लिए यहाँ पे मैं इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि दोस्तों आपने अभी तक जितना भी पढ़ाई की है उसका रिवीजन अब आपके लिए करना चाहिए, क्योंकि अब समय कम रह गया है। तो जितना भी कुछ पढ़ा है आपको उसका रिवाइज आपको करना है। बिना रिवाइज करे आप एग्ज़ाम देंगे तो आप अच्छे से परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे, जितना भी आपने पढ़ा है वो सारा व्यर्थ चला जाएगा। तो कुल मिलाकर आपको क्या करना है, रिवीजन करना है हर विषय का, ठीक है, अच्छे से। और उसके कुछ प्रैक्टिस सेट आपके पास है तो प्रैक्टिस सेट लगा लीजिए, आप सब्जेक्ट वाइज भी लगा लीजिए, ऑल ओवर यानी पांचों विषय का मिलाकर जो टोटल परीक्षा में आएगा उसको भी लगा लीजिए, ठीक है। पुराने विद्यार्थियों के लिए हो गया। इसके बाद मैं नए विद्यार्थियों के लिए बता दूं जो एकदम नए हैं, अभी तक उन्होंने तैयारी नहीं की है, तो दोस्तों अब आपके डिटेल में नहीं पढ़ना चाहिए क्योंकि अब आपके पास समय कम है। क्योंकि अभी भी आप थोड़ा सा एफर्ट लगा सकते हैं और लगाना भी चाहिए एफर्ट। तो आप क्या कर सकते हैं, आप सिंपल आपके पास जो भी रिसोर्सेस है, शॉर्ट नोट्स हैं या फिर वीडियोस हैं, उनको देखिए और एमसीक्यूज जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न है उनकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। हो सकता है आप बहुत जल्दी कैच कर लें और परीक्षा में अच्छा स्कोर भी कर जाएं, ठीक है। नए विद्यार्थियों के लिए, बाकी पुराने विद्यार्थी अपना जो भी जितना भी पढ़ा है उसको रिवीजन अच्छे से कर लें, ठीक है। यहाँ पे बात हो गई। अब दोस्तों हम आ, बात आ, करते हैं, थोड़ा सा विषय वाइज भी बात कर लेते हैं, चूँकि पांच विषय आपके आ, जो परीक्षा है उसमें। तो सबसे पहली बात आती है हिंदी की। तो बहुत सारे विद्यार्थी हिंदी विषय को आ, सरल विषय मानकर आ, इसको क्या करते हैं कि अच्छे से तैयारी नहीं करते हैं, तो इसको बिल्कुल आप गलती मत करिए दोस्तों। आपके जितने भी विषय हैं, कठिन हो या सरल, सभी इक्वल मार्क्स के हैं, सभी बराबर नंबर दिलाएंगे और परीक्षा का जो पास करने में सभी महत्वपूर्ण योगदान रखते हैं। तो हिंदी ग्रामर को आपको बहुत अच्छे से पढ़ लेना है, उसकी एक एक चीज़, संधि, समास, अलंकार से लेकर जितना भी उसमें टॉपिक है सारों सारे टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर कर लेना। इसके बाद गद्यांश पद्यांश चूँकि आपकी परीक्षा में आना, उसी से आपके कुछ गद्यांश पद्यांश के क्वेश्चन आएंगे, कुछ ग्रामर के आएंगे। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आ, उनकी प्रैक्टिस करना है। आपके पास जो भी रिसोर्सेज हो उनसे प्रैक्टिस कीजिए। इसी प्रकार दूसरी लैंग्वेज, बहुत सारे विद्यार्थियों ने इंग्लिश ली है, कुछ विद्यार्थियों ने संस्कृत ली है, तो उनको भी उसी वे में, यानी कि गद्य पद्य संस्कृत में भी रहता है, इंग्लिश में इसको अनसीन पैसेज कहते हैं, उससे प्रैक्टिस करिए, उसी ग्रामर के क्वेश्चन ही मिल जाएंगे। दूसरा विषय हो गया। तीसरे विषय की बात करें, गणित विषय। दोस्तों गणित विषय के प्रश्न आपने बहुत सारे हल किए होंगे, उसके फॉर्मूले रिवाइज कर लेना। लास्ट समय फॉर्मूले आप रिवाइज करके जाएंगे तो आपको उसका ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। बाकी क्वेश्चनों की प्रैक्टिस आपने नहीं की है तो थोड़ी बहुत क्वेश्चन का भी प्रैक्टिस कर लें, परीक्षा में उसका बेनिफिट मिलेगा। आगे और बात करें बाल विकास की। बाल विकास सबसे महत्वपूर्ण विषय हो जाता है दोस्तों आपकी परीक्षा में। बाल विकास को बहुत अच्छे से और गहराई से पढ़ना है, उसके कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है सारे, ठीक है। तो वो आप आ, के पास जो भी नोट्स हो उनसे पढ़ सकते हैं, और मैं भी इस वीडियो में आगे भी बताऊंगा, चैनल पर भी वीडियोज़ हैं वो आपको कहाँ से मिलेंगी। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एमसीक्यूज ऑब्जेक्टिव प्रश्न ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, क्योंकि आप ऑब्जेक्टिव प्रश्न प्रैक्टिस ज़्यादा करते हैं उसका सीधा बेनिफिट आपको एग्जाम में मिलेगा, क्योंकि आपने जो क्वेश्चन पढ़े होंगे उसका आपको कॉन्सेप्ट चाहे क्लियर ना होगा लेकिन उसका उत्तर जरूर आपको पता होगा, ठीक है। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि ऑब्जेक्टिव जो प्रश्न है उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, ठीक है। इसके बाद हमारा एक विषय और आ जाता है पर्यावरण। पर्यावरण को मैंने पढ़ाया हुआ है और बाकी बहुत सारे विषय को पढ़ाया हुआ है। तो आपको क्या करना है कि जो पर्यावरण विषय है उसको भी बहुत अच्छे से रिवीजन करना है, उसके भी एमसीक्यू ज़्यादा से ज़्यादा लगा लेना है, ठीक है। अब हमने मोटी मोटी बात कर ली, अब मैं आपसे थोड़ा सा और आगे डिस्कशन करता हूँ कि आपको ये सारी वीडियोस कहाँ मिलेंगी। यदि आपने पहले नहीं देखी हैं वीडियोस तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट की लिंक डाल दूंगा, और आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो कंप्लीट हिंदी व्याकरण कंप्लीट पढ़ाई है। यदि आप बैठकर अभी भी देखते हैं शॉर्ट वीडियोस के माध्यम से भी पढ़ाई और डिटेल के माध्यम से भी, एक एक मिनट की शॉर्ट वीडियोस यूट्यूब पर शायद आ, पहला ही आ, मैं ऐसा व्यक्ति होऊंगा जिसने कंप्लीट एक एक मिनट की वीडियोस में भी हिंदी व्याकरण को पढ़ाया है। बहुत ही काम की वीडियोस हैं, उनको भी देख लेना, और डिटेल वीडियोस भी हैं उनको भी ज़रूर देख लेना, ठीक है। अब इसके बाद पर्यावरण विषय को भी मैंने सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट पढ़ाया हुआ है, ठीक है। गणित विषय को भी कंप्लीट पढ़ाया हुआ है, जो आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग बहुत अच्छे से पढ़ाया है, कंप्लीट ही पढ़ा दिया है, ठीक है। इसके बाद हम और विषय की बात करें कि मैं संस्कृत को नहीं पढ़ा पाया, चूँकि इंग्लिश मेरा विषय नहीं रहा इसमें, लेकिन मैं संस्कृत की कुछ वीडियोस हो सकेगा तो जो मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके टॉपिक है उनकी वीडियोस चार पांच वीडियोस डाल दूंगा, जिनसे प्रश्न ज़्यादातर परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। बाकी आपको जितने भी विषय हैं जो मैंने पढ़ाए हैं चैनल पर, उन सभी की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना याद से, और प्लेलिस्ट में। दोस्तों अब आपके लिए क्या करना है, चूँकि आप नए विद्यार्थी हैं और जिन्होंने पहले पढ़ा है उन लोगों ने तो बहुत सारे विषय पढ़ लिए होंगे, और कोई विषय आपका रह गया हो तो उसको भी ज़रूर पढ़ लेना।
जितनी ज़्यादा वीडियो हो सके दिन में, चार पाँच छः, ठीक है, वीडियो छोटी छोटी वीडियो हो, ऐसी नहीं है कि एक एक घंटे दो दो घंटे की वीडियोज़ है, थोड़ा सा शिफ्ट वाइज टाइम लेकर उनको पढ़ लें। एक और सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों, आपको प्रैक्टिस के लिए एमसीक्यूज़ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, टेलीग्राम की लिंक है, उसको ज्वाइन करना। तो मैं जो जो भी मेरे पास रिसोर्सेज हैं एमसीक्यूज़ के, पर्यावरण विषय हो गया, बाल विकास हो गया या फिर कोई और विषय हो गया, तो जितने ज़्यादा ऑब्जेक्टिव मेरे पास हो सकेंगे मैं आपके लिए पीडीएफ उसकी टेलीग्राम पर डाल रहा हूँ, ठीक है, या डाल दूंगा आगे भी, अभी भी कंटिन्यू डाल रहा हूँ, उससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन कर लेना। यदि किसी के पास नोट्स नहीं है रिवाइज़ के लिए तो बहुत कम रेट पर मैं वो नोट्स आपके लिए अवेलेबल करा दूंगा, तो वो आप टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, वह मैसेज को फॉलो कर लेना, आपको नोट्स भी मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए, हमने जो भी कुछ जानकारी थी I hope आपको कंप्लीट दे दी है। यदि आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता तो नीचे कमेंट्स कर देना, और आप टेलीग्राम पर भी जुड़ जाइए तो वहाँ से भी आप मुझसे मैसेज के माध्यम से डिस्कशन कर सकते हैं। दोस्तों मेरी साइट जितना भी बेस्ट हो पाता है मैं आपके लिए उतना बेस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। बस मैं चाहता हूँ कि मेरे साइड से जो भी गाइडेंस है वो आपको बेहतर मिल पाए, जिससे आपको परीक्षा में मदद मिल सके, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।